नमस्कार साथियों, पांच का पंच में आप सभी का स्वागत है। पांच शानदार क्वेश्चन और उससे भी शानदार उनकी एक्सप्लेनेशन। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है, बायपोलर डिसऑर्डर, इसको किस नाम से जाना जाता है? द्विध्रुवीय विकार। तो अगर हम देखें तो यहां हमें चार सिंड्रोम्स दे रखे हैं। एंटी सोशल पर्सनालिटी सिंड्रोम यानी हमारे पास एपीएसडी दे रखा है, फिर मसीहा डिजीज दे रखा है या मसीहा सिंड्रोम कहते हैं इसको, या फिर इसको हम सेवियर सिंड्रोम भी कहते हैं, इसको सेवियर सिंड्रोम भी कहा जाता है। तो एंटी सोशल पर्सनालिटी जो सिंड्रोम है, इसमें व्यक्ति क्या करता है, इसमें व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की कदर नहीं करता, दूसरे व्यक्ति को किसी तरह से नहीं समझता, और इससे धीरे धीरे फिर वो क्राइम की तरफ चला जाता है या अपराधों की तरफ चला जाता है। मसीहा ठीक इससे विपरीत है, जिसमें व्यक्ति समझता है कि मैं दुनिया को बचाने वाला हूं। अब इसके कारण क्या होता है, कई बार छोटे बच्चों में, जो छोटे बच्चे कार्टून देखते हैं उनमें ये सिंड्रोम आ जाता है और वो बच्चे छत से कूद जाते हैं कि देखो मैं कूद के सुपरमैन बन जाऊंगा। मैं बीच में जब हमारे इंडिया में देखते थे शक्तिमान, तो शक्तिमान बनने बनते थे बच्चे और कूद जाते थे। तो ये हमें एक रोग देखने को मिलता है। तो जो बायपोलर डिसऑर्डर है ये मैनिक डिप्रेशन है, गहरा अवसाद है जिसमें मूड स्विंग होते हैं। इसमें हमें क्या देखने को मिलता है, इसमें मूड स्विंग देखने को मिलता है, कभी खुशी कभी गम। तो जो ये मूड स्विंग देखने को मिलता है, कभी सैड कभी हैप्पी, इसको हम कहते हैं बायपोलर। दो पोल हो गए, कभी खुशी कभी गम, इन दोनों के बीच में आदमी झूलता है। जब डिप्रेशन में होता है, गहरे अवसाद में होता है, तब वो क्या करेगा, तब उसमें ढूंढेगा। फिर हम देखते हैं इसमें तो मुंचैसन सिंड्रोम। हम मंचूसन सिंड्रोम के ऊपर अगर बात करें तो ये हमें कौन सा सिंड्रोम देखने को मिलता है, तो मंचूसन सिंड्रोम हमारे पास है जब व्यक्ति क्या करता है, व्यक्ति मंचूसन एक हमारे पास एरिस्टोक्रेट थे जिनको ये सबसे पहले रोग, ये सिंड्रोम जो है वो पकड़ा गया था, ढूंढा गया था। इसमें व्यक्ति क्या है, व्यक्ति अपने आप को सोचता है कि मुझे बीमारी है, वो अपने आप में बीमारी फील करता रहता है और बीमारी फील करने के कारण उसको दर्द भी होगा, उसको सब कुछ महसूस होगा। लेकिन जब हम उसको डायग्नोज करते हैं मशीनों पे, जब हम उसको डायग्नोज करते हैं, अलग अलग टेस्ट करते हैं, उसके ऊपर ब्लड टेस्ट करेंगे, जो जो हमारे मेडिकल टेस्ट होते हैं, तो मेडिकल टेस्ट में कुछ नहीं निकलता और वो बीमार के कारण जो उसके लक्षण होने चाहिए वो भी नहीं, लेकिन वो दर्द महसूस करेगा, उसको लगेगा कि मेरे बीमारी है, वो थका हुआ महसूस करेगा, ये अलग अलग तरह की बीमारी के जो लक्षण है वो वो दिखाता है। तो उसे हम कहते हैं मंचूसन सिंड्रोम, जो कि हमारे पास यहां आंसर हमारे पास तीसरा है, जिसे हम मूड स्विंग कहते हैं। चलिए नेक्स्ट को देखें। टुडेज क्लासरूम्स नाउ वेलकम, आज की कक्षाओं में अब शिक्षार्थियों का स्वागत किया जाता है। तो यहां पे जो हमारे पास अब कौन सा किया जाता है, तो ये स्वागत होता है हमारे पास किसका, डाइवर्सिटी का। हम अब सभी तरह के बच्चों को किसके अनुसार, राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 के अनुसार, शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार हम क्या देखते हैं, 2009 के अनुसार हम देखते हैं कि अब हम विविध बच्चों को, सभी बच्चों को एक साथ एक ही कक्षा में पढ़ाने की बात करते हैं। तो यहां पे हमारे पास आंसर सेकंड रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें।
Short term deficit of sleep affects learner by, नींद की अल्पावधि कमी शिक्षार्थियों को प्रभावित करती है। यहां पर अगर हम देखें कि नींद कम लेता है बच्चा, तो नींद कम लेता है तो उसका कॉग्निटिव इफेक्ट, उसका कॉग्निशन इफेक्ट होता है, उसका संज्ञान प्रभावित होता है। क्यों? क्योंकि हमारी नींद क्या करती है, हमारी नींद हमारे अलग अलग स्मृतियों को व्यवस्थित करने के लिए हमारे कॉग्निशन को बढ़ाती है। तो इसलिए जिस जो अल्पावधि नींद लेते हैं, जो कम समय की नींद लेते हैं, उनमें हमें क्या देखने को मिलता है, उनका कंसंट्रेशन कम होता है और मेमोरी कम होती है, उनकी एकाग्रता और स्मृति हमें कम दिखती है, उनकी एकाग्रता और स्मृति हमें कम दिखती है। फिर हम यहां पर देखें तो inequality in education has been reduced in India, Bharat में शिक्षा में असमानता निम्न में से किस कारण कम हो गई है। अब यहां अगर हम देखें कि हमारे पास भारत में शिक्षा की असमानता को कम करने के लिए क्या चीज देखी हमने, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस देखे, संवैधानिक प्रावधान देखे, जो हमने देखा कि हमारे पास हमने आर्टिकल 21 ए के तहत शिक्षा का अधिकार अधिनियम बनाया, यानी यहां पर हमें देखने को मिलता है आर्टिकल 21 ए, और इसके अंदर हम देखते हैं राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। इसके माध्यम से हमने अलग-अलग तरह की असमानता को खत्म करने के और सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार सुनिश्चित करने की हमने यहां पे प्रक्रिया को देखा। नेक्स्ट हम इसमें बात करें domain of learning according to Bloom, तो ब्लूम के अनुसार कौन सा अधिगम का पक्ष है, यानी यहां पर बात की जा रही है ब्लूम की टेक्सोनॉमी की। यहां हम ब्लूम की टेक्सोनॉमी को देख रहे हैं। अगर हम ब्लूम की टेक्सोनॉमी के ऊपर बात करें तो हमें क्या चीज देखने को मिल रही है, तो ब्लूम की टेक्सोनॉमी में हमें देखने को मिलेगा तीन थे, एक तीसरा हमें अफेक्टिव देखने को मिलता है, पहला हमें कॉग्निटिव देखने को मिलता है डोमेन, संज्ञानात्मक डोमेन है, दूसरा हमारे पास कोनेटिव है, क्रियात्मक है, या इसी को हम कहते हैं साइकोमोटर, मनोगामक क्षेत्र है, और तीसरा हमें देखने को मिलता है इसमें अफेक्टिव यानी भावात्मक। तो हमें ये तीन देखने को मिलते हैं, उत्तर यहां चौथा होगा। तो साथियों उम्मीद करता हूं कि ये सारे के सारे प्रश्न आपको बहुत बेहतर तरीके से समझ में आए होंगे और इनमें आपने कुछ ना कुछ नया कंसेप्ट सीखा होगा और पुराने कंसेप्ट्स को रिवाइज किया होगा। तो इसी तरह की और वीडियो लेके मैं आपके सामने प्रस्तुत होता रहूंगा। जितने साथी इस वीडियो को अभी देख रहे हैं और बाद में देखेंगे, आप सभी का धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होती है, फिर मिलते हैं साथियों, नमस्कार।